करते हैं, पर उस दोरान हमारा मन कहीं और उता है, और मस्तिष कहीं और, ना केवल मन में प्रश उतर चाते हैं, वरह वो कहीं यादों में कल्पनाओं में भी खो जाता है, साथी, ये भी जरूरी नहीं है कि हमारे आफिर, वही दिर्गंद से भी भटक सकता है, हम वही मौजूद होते हुए भी, वहाँ अनुपस्तित हो सकते हैं, ये ही कारण है, कि हम चीजों को एक बार में ना तो समझ पाते हैं, और ना ही याद रख पाते हैं, इसलिए जब भी कोई कार्य हम पूरी तर्मीन तो वह समगरतर से करते हैं, जब हमारी उच्चा सब तरफ से खटकर जिर्फ किसी एक कार्य या पिंदू पर प्रवाहित होती है, वो एक बार करता है, एक समय में एक कार्य करता है, व्यक्ति जब भी कोई कार्य करता है, तो या तू उसका मन उस कार्य से बोलू, कि आपात के कार्यों में वे भाजित होता हैं, या फिर जिस कार्य को वो कर रहे होते हैं, उसके परिणाम की फिक्र में उर्जा रहता हैं, क्याने जब भी प्राणे किसी कार्य को करते हैं, फिर चाहे वो स्कूल, कॉलेज, घर, दफदर, कहो यह हमारा मन, उसकार्य से पहने, कि यह कार्य को भी याद रखता हैं,